अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my YouTube channel. तो आज आप लोगों के साथ बहुत ही मतलब यूज़फुल वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि आजकल हम लोग सब चाहते हैं कि हमारी जो बेडशीट हो वो फिटेड हो, ताकि वो बिल्कुल भी उलझे नहीं, उस पर बच्चे जैसे भी कूदें या हम लोग भी जैसे भी उस पर बैठें वो बिल्कुल भी उलझनी नहीं चाहिए। तो इस tutorial को सबसे पहले तो मैंने यूट्यूब पे सर्च किया कि लोगों ने किस तरीके से इसको एक्सप्लेन किया है, तो मुझे तो कोई ऐसी वीडियो दिखी ही नहीं जिसने ईज़िली एक्सप्लेन करके बताया हो कि इसे हम विद इन ट्वेंटी मिनट में इसे हम बना सकते हैं। तो आज मैं वीडियो लेकर जो आई हूँ आपको बहुत ही इजी तरीके से बताऊंगी कि किस तरीके से हम अपनी बेडशीट को fitted bedsheet में कन्वर्ट कर सकते हैं, इसे कैसे कट करना है, कैसे मेज़र करना है और इसमें elastic को कैसे डालना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने चादर को बिछाना है और अपने मैट्रेस को इस तरीके से बीचों बीच में रख लेना है सारे साइडों से। तो यहाँ पर मैं एक कॉर्नर में आपको पूरे तरीके से इसका नाप बता रही हूँ, इसी नाप को आपने सेम सारे कॉर्नर पर फॉलो करना है, लागू करना है। तो यहाँ पर जो मेरे मैट्रेस की जो चौड़ाई है वो साढ़े पाँच इंच है, तो मैंने साढ़े पाँच इंच और प्लस मैंने तीन इंच या चार इंच आपको थोड़ा एक्स्ट्रा लेना है, मतलब अंदर करने के लिए कपड़े को। तो यहाँ पर हम टोटल नौ इंच लेंगे, ये जो हम लंबाई इस साइड से और इस साइड से दोनों साइडों से हम नौ नौ इंच का चौड़ाई ले लेंगे। तो एक साइड तो नौ इंच बराबर है, बट एक साइड थोड़ा सा कपड़ा ज़्यादा है तो उसको हम कट करके बराबर कर देंगे। तो इस तरीके से हम पहले नौ इंच और फिर नौ इंच इधर का, नौ इंच इस साइड का, आपको समझ में आ रहा होगा जैसे मैं बताना चाह रही हूँ। तो ये हो गया, दोनों साइडों ने हमने कपड़ा ले लिया है। अब इसमें हमने जो मैट्रेस का है उसके आगे एक इंच इस तरीके से, चाहे तो इस निशान को लगाएं या फिर ना लगाएं, दोनों भी चल सकता है। तो यहाँ पर एक एक इंच का मार्जिन देके इस तरीके से हम यहाँ पर एक जो है कॉर्नर बना लेंगे। यहाँ पर एकदम पूरा हमें मैट्रेस तक नहीं कट करना है, क्योंकि हमें थोड़ी सी मार्जिन भी चाहिए होगी सिलाई लगाने के लिए। तो जितना आप सिलाई में कपड़ा रखना चाहते हैं उतना आप मैट्रेस से थोड़ा सा छोड़ करके इस तरीके से कट करना है। तो यहाँ पर इस तरीके से हमने एक बॉक्स को बना लिया है। अब जो ये बॉक्स टाइप का जो कपड़ा है इसको हमें पूरा निकाल देना है। तो यहाँ पर इस तरीके से हमने इसको कट कर दिया है। तो इस तरीके से कट करने के बाद यही सेम प्रोसेस आपको चारों तरफ करना है, मतलब नौ नौ इंच का कपड़ा रखना है और थोड़ी सी मार्जिन दे करके फिर इस बॉक्स को हम कट कर लेंगे। और जो इस साइड का कपड़ा है वो हम चाहे तो अभी इसको आप निकाल दें, या फिर अगर आपकी बेडशीट में एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं है तो आप उसको उतना ही रहने दें, या आप दस इंच का भी रख सकते हैं, ग्यारह इंच का भी रख सकते हैं।
तो अब हम यहाँ पर एक और आपको हम हैक बताएंगे जिससे आपकी सिलाई जो है वो बिल्कुल भी उसमें धागे वगैरह नहीं दिखेंगे। तो सबसे पहले यूज़ुअली हम तो उल्टा करके सिलाई करते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको सीधा करके सिलाई करनी है। जो कॉर्नर हमें सिलना है तो इस तरीके से हम पहले सीधा कर लेंगे और फिर इस पर अब हम सिलाई लगा लेंगे। एकदम बारीक सिलाई आपको लगानी है, बिल्कुल पतली सी सिलाई इस तरीके से जैसे हमने यहाँ पर लगाई है। तो इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे और फिर इसके बाद इसको हम पलट लेंगे। तो कुछ इस तरीके से इसको हम पलट लेंगे। अब हम यहाँ पर इसकी हाफ़ इंच की सिलाई लगा लेंगे जो हमने मार्जिन लिया था। हाफ़ इंच का, हाफ़ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा हमने मार्जिन लिया था, तो यहाँ पर वो वाला जो मार्जिन है पूरा इसमें अंदर चला गया है। तो इसी तरीके से हम सारे कॉर्नर को सिल लेंगे। तो इसमें हमारे जो धागे वगैरह हैं वो बिल्कुल नहीं दिखेंगे। चादर के अंदर मतलब सिलाई बिल्कुल गुम सिलाई लग जाएगी। तो यहाँ पर मैंने चारों कॉर्नर को सिल लिया है। अब इस तरीके से हम सबको पलट लेंगे और फिर जो इसके एज हैं, जो हमने कपड़ा काटा था ना, तो वहाँ पर भी अब हमको सिलाई लगानी पड़ जाएगी। तो वहाँ पर भी अभी हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा ये कॉर्नर बन गया है। अब यहाँ पर हम सारे कॉर्नर्स पर सिलाई लगाकर सबको इक्वल कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद फिर हम आपको दिखाते हैं कि कैसे आपको करना है। तो फ़िलहाल हमने यहाँ पर सिलाई इस तरीके से लगा ली है। ये देखें सारे कॉर्नर हमारे बन कर के रेडी हो गए हैं। ये देखें अभी हम आपको आगे वीडियो में रख कर के बताएंगे, तब आपको पूरा समझ में आएगा कि किस तरीके से हमने किया है। तो यहाँ पर ये चारों कॉर्नर हमारे रेडी हो गए हैं। अब इस तरीके से एक कॉर्नर हम आपको बता रहे हैं कैसे इसमें elastic को डालना है। तो यहाँ पर हमने रख दिया है, ये वाला कॉर्नर को दो मिला करके रखा है क्योंकि एक इस साइड और एक इस साइड एल साइड शेड में हमें डालना है, एल शेप में। तो यहाँ पर हम 18 इंच पे हमने निशान लगा लिया है इस तरीके से। तो यहाँ पर ये कपड़ा 18 इंच का है, तो अब हमको जो लेनी है इसमें elastic वो हम ले लेंगे 11 इंच, मतलब डबल करके हमने कपड़ा 18 इंच है तो अब हमारी elastic होगी 11 इंच। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा बढ़ा करके ले लिया था, लेकिन वो हमको काम में नहीं आई क्योंकि वो उतना एक्स्ट्रा ही हो गया था, फिर हमको काटना पड़ गया था। तो आप मेज़र करके ग्यारह, दस या 11 इंच ही elastic ले, ज़्यादा लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और फिर इस तरीके से खींचते हुए हमें इस पर सिलाई लगा लेनी है। कपड़े को बिल्कुल नहीं खींचना है, सिर्फ elastic को ही अच्छी तरीके से खींचना है। और फिर जहाँ पर हमने निशान लगाया था उस तरीके से हम वहाँ तक सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखें हमने दोनों साइडों पर अच्छी तरीके से सिलाई लगा ली। अब यहाँ पर आपको समझ में आया होगा कि इस तरीके से हमको कॉर्नर बनाने हैं।
तो यहाँ पर ये मैंने चारों कॉर्नर पर elastic को डाल लिया है। यहाँ पर हमने 11-11 इंच की elastic का यूज़ किया है, मतलब 11 का डबल करें तो 22 इंच की, और कपड़ा जो था वो 18 का डबल हमने नाप करके लिया था। तो ये हमारे सारे कॉर्नर इस तरीके से बन करके रेडी हो गए हैं। I hope आपको ये हमने जो समझाया है ये आपको समझ में आया होगा और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगी होगी, क्योंकि अब हम लोग हमेशा चाहते हैं कि हम लोग भी इस टाइप की अपनी जो बेडशीट रहती है उन्हें हम फिटेड बना लें, क्योंकि जब हम fitted bedsheet लेते हैं तो उनका रेंज काफ़ी हाई हो जाता है। सिर्फ थोड़ी सी ही उसमें एफर्ट डालने की ज़रूरत है और इसको हम घर पर भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये वाला मैट्रेस है, इस नाप से ही मैंने इसको बनाया हुआ था। तो अब चलते हैं, इसको हम बिछाते हैं और फिर आपको हम दिखाते हैं कि किस तरीके से ये बन कर के तैयार हुई है। तो यहाँ पर इस तरीके से बस बहुत ही सिंपल है, बस इसको इन अंदर पिलाना है, इसके elastic के मतलब मैट्रेस में elastic को पिला देना है और आपकी दो से ढाई मिनट में आपकी बेडशीट बन कर के तैयार हो जाएगी, मतलब बिछ जाएगी। जहाँ हम कितने दस दस मिनट इसको बिछाने में ही सिर्फ इन्वेस्ट कर देते थे, अब सिर्फ ये काम दो मिनट का ही है। ये देखें हमारी जो fitted bedsheet बन कर के रेडी हो गई है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट में मतलब पूछ सकते हैं, मैं आपको इसका मतलब रिप्लाई भी दूंगी। अगर आपको कोई भी कमी लग रही है, हमने उसको एक्सप्लेन नहीं किया है, तो आप मुझे बेझिझक पूछें, कमेंट करें। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर ये वीडियो हेल्पफुल है तो अपने रिलेटिव एंड फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching. आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई और मज़ेदार सी वीडियो के साथ। बहुत दिनों से मुझे था कि मैं ये tutorial वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूं, तो फाइनली मैं ये वीडियो लेकर आ गई हूं। और मुझे शुरुआत में दो तीन कमेंट भी आए थे कि आप प्लीज़ मुझे कुछ stitching के हैक और चादर को मतलब पुरानी चादर का यूज़ या फिर elastic वाली चादर, इन सब के बारे में भी हमें कमेंट आया था, तो आज हमने उसको फाइनली पूरा कर दिया। Thanks for watching.